Hello everyone, welcome to OnlyIAS और स्वागत है आपका आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन में। आप सोच रहे होंगे ऋषभ सर कहाँ हैं, तो वो आज किसी कारण से ये सेशन अटेंड नहीं कर पाए, तो उनकी जगह मैं आज ये कवर करूंगा। तो सबसे पहले देखते हैं आज की हेडलाइंस। हेडलाइंस, दिवाली आप सबने मनाई, I hope पटाखे नहीं फोड़े होंगे। तो पहली हेडलाइन उससे रिलेटेड है कि दिल्ली में जो एयर क्वालिटी है वो 2015 के बाद की सबसे ख़राब एयर क्वालिटी। पोस्ट दिवाली, दिवाली के बाद 2015 में जो AQI का लेवल गिरा था, यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स का जो लेवल आया था, ठीक वही इस बार पहुंच गया है और वो सीवियर हो गया है। इसका मतलब जो लोग हैं नॉर्मल, उनको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो सकती है, उनके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो गया हवा में पॉल्यूशन का लेवल। और ये जो लेवल ऑफ AQI है तीन सौ, थ्री फिफ्टी एट से लेके फोर हंड्रेड जब क्रॉस करता है तब हम कहते हैं कि AQI becomes severe. तो कैसे दिखता है हमें जो AQI है और क्या सिस्टम है इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए, और जो ग्रेडेड प्लान बनाया गया था वो सब किस सिस्टम के अंदर काम आता है, ये आपको पता होना चाहिए। जो पॉलिटिकल ब्लेम गेम है ये आपकी काम की चीज़ नहीं है। तो AQI की फुल फॉर्म तो पता ही है ऑब्वियसली। तो AQI का ग्रेडेशन कैसे होता है तो यहाँ से देख लीजिए। तो एक तो पहले जो मैकेनिज्म है वो सफ़र के थ्रू है। सफ़र का फुल फॉर्म पता होना चाहिए आपको, system of air quality and weather forecasting and research. जबकि जो आपके सिस्टम्स हैं वो इस तरह से है कि अगर 100 से ज़्यादा AQI जाता है, इसका मतलब पॉल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा हो गया है। और यहाँ तो 400 क्रॉस कर गया था, यानी सीवियर कैटेगरी में हो चुका, हो चुका था। इसका मतलब कि अगर, अगर आप सीवियर कैटेगरी वाली जगह में रहते हैं तो वहाँ अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो आपकी सांसों की दिक्कतें और आपके लिए हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा सीवियर इंपैक्ट्स हो सकते हैं। तो अभी दिल्ली में ये हुआ और इसकी वजह क्या है, अगर हम जनरली देखें AQI severe हुआ, AQI क्यों बढ़ता है, क्यों पॉल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ता है दिल्ली में, तो अभी तो दिवाली में फायर क्रैकर्स एक मेजर रीज़न थे, सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया था फिर भी उसको फॉलो नहीं किया गया। मेरा आपसे सवाल है, हम ये एथिक्स में इसको हिसाब से सोच सकते हैं कि कैसे जो लीगल लॉज हैं, जो लॉज हैं वो अप्लाई करने के लिए आपको सोशल सैंक्शन चाहिए होता है, कि जब तक सामाजिक सैंक्शन यानी सामाजिक रूप से उसको एक्सेप्टेंस नहीं मिलती किसी लॉ को, तब तक आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं करा सकते। क्योंकि अगर सारा राज्य सारा देशी विद्रोह पर उतर जाए तो आप उसको कैसे एप्लीकेबल बनाओगे। तो इसलिए ज़रूरत यह है कि हम केवल जजमेंट पास ना करें कोर्ट से, बदले में लोगों को अवेयर करें कि क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, कैसे जो फायर क्रैकिंग होती है दिल्ली में वो कैसे लोगों की हेल्थ से रिलेटेड है और कितना लोगों का लाइफ का लॉस होता है। जब तक ये हम क्लैरिटी के साथ आगे नहीं रखेंगे ये चीज़ें सॉल्व नहीं हो पाएंगी। फिर जैसे गाज़ा में जो इश्यूज़ हैं वो बढ़ रहे हैं, और एक बहुत बुरी चीज़ जो हुई है वो हुई है कि उत्तरकाशी के पास एक टनल जो बन रहा था, चार धाम हाईवे जो बन रहा है जोड़ने के लिए चारों धामों को, वहाँ उत्तरकाशी के पास एक टनल कोलैप्स कर गई। वो टनल बनाई जा रही थी, सुरंग बनाई जा रही थी, वो कोलैप्स कर गई। उसमें 40 वर्कर्स अभी फंसे हुए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन आर ऑन, उसके बारे में भी डिटेल में बात करते हैं क्या उस मामले में हुआ है। तो चलिए पहले Discuss करते हैं इन चीज़ों को। एक और इन्फॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट है वो है कि आर्म फोर्सेस में अब एक पैनल बना, एक स्टडी ग्रुप बना है जो चेक करेगा कि क्या ट्रांसजेंडर्स की एंट्री पॉसिबल है और अगर पॉसिबल है तो किस तरह की जा सकती है। पहले वुमेन के लिए ओपन किया गया, अब ट्रांसजेंडर्स के लिए भी एक पैनल बनाया गया है तो स्टडी करने के लिए। अगर आप पटना के आसपास हैं तो आपके लिए एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि OnlyIAS एक ऑफलाइन सेशन लेके आ रहा है आपके लिए। सेमिनार रजिस्ट्रेशन लिंक आपको कमेंट सेक्शन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप पटना के आसपास रहते हैं तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारी सारी फैकल्टीज़ के साथ मिलने की और अपनी प्रिपरेशन को नई उड़ान देने की, जहाँ पर आप बहुत चीज़ें Discuss कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो ये 25 November को इस ये सेमिनार है बीपीएससी यूपीएससी के लिए, आप ज़रूर ज्वाइन करिए इसे और लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगा। ठीक है, अब आते हैं मुद्दे के ऊपर जो हमने पहले Discuss किया, AQI। अगर आप एयर क्वालिटी मेजर कर रहे हैं तो एयर क्वालिटी कैसे गिर रही है, उसके लिए कुछ पॉल्यूटेंट्स को नापा जाता है कि कौन से पॉल्यूटेंट बढ़े हैं। आपको पता है AQI में कितने पॉल्यूटेंट्स गिने जाते हैं? तो असल में 8 पॉल्यूटेंट्स गिने जाते हैं। क्या आपको उनका नाम पता है? चलिए रिवाइज करते हैं कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स हैं। पहला PM 2.5, दूसरा PM 10, तीसरा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, चौथा सल्फर डाइऑक्साइड, पांचवा कार्बन मोनोऑक्साइड, छठा ओजोन, सातवां अमोनिया, अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है NH3, और आठवां लेड, जिसको प्लम्बम यानी पी के पीबी के नाम से जानते हैं। तो ये 8 पॉल्यूटेंट्स हैं जो गिने जाते हैं, जो मेजर किए जाते हैं कि अगर उनकी मात्रा बढ़ती है तो एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज़्यादा गिर जाता है। इसमें अलग अलग पॉल्यूटेंट्स अलग अलग चीज़ों के जलने या उनके उत्सर्जन की वजह से होते हैं। तो लगातार गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली जैसे ऑड इवन स्कीम लाई थी रिसेंटली, लेकिन बारिश के बाद पॉल्यूशन लेवल गिर गए थे तो ऑड इवन को कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन दोबारा जो स्थिति बन गई है उसके बाद दोबारा इसको लाने की बात की जा रही है। और एक ग्रेडेड एक्शन प्लान वो है दिल्ली में कि जैसे ही पॉल्यूशन बढ़ेगा तो क्या क्या कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ रुक जाएंगी जो इसके तहत आती है। तो जो 8 आपको पॉल्यूटेंट्स याद करने, इसको याद करने का सिंपल तरीका है PM 2.5, PM 10, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, ozone, ammonia और लेड। ये आपके 8 पॉल्यूटेंट्स हैं जो गिने जाते हैं AQI के अंतर्गत। तो वो अब बढ़ती जा रही है दिल्ली में, ये आपको पता लग गया। इसके अलावा जो उत्तरकाशी में जो टनल कोलैप्स हुआ था इसके बारे में जानते हैं। असल में ये दो रीजन को कनेक्ट करने के लिए है, सिलक्यारा और दंदल गाँव। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में दोनों गाँव हैं जहाँ पर ये टनल बनाया जा रहा था। एक बहुत बड़ा टनल था, 26 किलोमीटर का टनल ऑलमोस्ट बनाया जा रहा है इस रीजन में, ताकि जो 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 ड्यूरेशन है उत्तरकाशी और यमुनोत्री धाम में वो कम हो जाए। लेकिन ये गिरने की वजह से वहाँ लगभग 40 वर्कर ट्रैप हो चुके हैं। ये कहाँ पर है टनल, तो देखिए कुछ ऑक्सीजन पाइप अब लाई गई है, वहाँ पर सिस्टम बनाया गया किस तरह लोगों को निकाला जाए। तो ये 4.5 किलोमीटर लंबा टनल हो, का पार्ट होगा, जिसमें 2.5 किलोमीटर तो ऑलरेडी कवर हो चुके हैं और काम बन रहा था तभी एक सेक्शन ऑफ टनल गिर गया यहाँ पे, और इसमें 40 लोग इस टनल में अभी फंसे हुए हैं। तो अभी इसके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, 2 दिन इसमें और लगेंगे उनको रेस्क्यू करने के लिए। बहुत एक भयावह स्थिति वहाँ पर बनी हुई है। तो असल में जो सिचुएशन यहाँ पर ऐसी है कि ये इंडिया का लॉन्गेस्ट टनल बनने वाला था चार धाम का, जो ऑल वेदर टनल होता सर्दियों गर्मियों हर समय इस रीजन को जोड़ के रखता। अब नॉर्मल कहानी ये है कि हम जब चार धाम टनल की बात करते हैं, चार धाम यात्रा की बात करते हैं, क्या है चार धाम प्रोजेक्ट? तो चार धाम प्रोजेक्ट ऐसा है कि जो चार महत्वपूर्ण धाम है, यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, इनको जोड़ा जाएगा बड़ी चौड़ी सड़कों से, जिससे कि आपके पास ऑल वेदर कनेक्टिविटी हो। तो मेजरली जो important point of connecting route है वो है ऋषिकेश। ऋषिकेश, हरिद्वार, और वहाँ से मेनली जो लास्ट रेलवे स्टेशन है वो हरिद्वार है, उस वो पूरा कनेक्टेड है दिल्ली से और बाकी उत्तर प्रदेश से और बाकी इलाकों से। तो ऋषिकेश से जोड़ने का प्रयास था मुख्य रूप से चारों धामों को, जो ऑलमोस्ट इसके अंदर पूरा किया जा रहा है। तो अब चौड़ी सड़कें हैं, साल भर की कनेक्टिविटी है, उसके अंदर अलग अलग जगहों पे टनल्स भी बनाए जा रहे हैं। तो बहुत बड़ा एक जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है। लेकिन रिसेंट इश्यूज क्या देखे गए कि जिस जब सड़कें चौड़ी हो रही हैं तो वो उन इलाकों से गुजर रही हैं जो नेचुरली बहुत सेंसिटिव हैं, और उन सेंसिटिव जगहों से जब वो सड़कें गुजरती हैं तो हमें जोशीमठ याद होगा आपको, जहाँ पर घरों में क्रैक्स आ गए थे, सड़कें टूटने लग गई थी, गांव के गांव के घरों में दरारें आ गई थी, क्योंकि कंस्ट्रक्शन की वजह से जो चेंजेस आए वहाँ की ज्योग्राफी में, वहाँ की फिजियोग्राफी में, उसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। तो चार धाम यात्रा के लिए चार धाम जो आप हाईवे बना रहे हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट ज़रूर है, जिससे टूरिज्म बढ़ेगा, कनेक्टिविटी बढ़ेगी, पर इसके एनवायरमेंटल कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो इसीलिए ये जो डेवलपमेंट किया जा रहा है, ये अगेन हमें एक एथिकल क्वेश्चन की तरफ ले जाता है, डेवलपमेंट वर्सेस इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, क्योंकि लॉन्ग टर्म अगर इन एरियाज़ में इसके जो इम्पैक्ट है, क्योंकि हिली एरियाज़ है और वहाँ ऐसा कंस्ट्रक्शन किस तरह का इम्पैक्ट लाएगा हमें पता नहीं है। तो जोशीमठ के बाद एक और बड़ी घटना जो हुई है टनल गिरने की, और अगर जब ये टनल्स के हमें देखना पड़ेगा कि जब ये कंप्लीट हो तो ऐसे एक्सीडेंट दोबारा ना हो, क्योंकि फिर सिविलियंस की जान इसमें जा सकती है। तो ये टनल का केस हमें फिर दोबारा लेके जाता है चार धाम जो हाईवे कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, जिसमें अलग अलग स्ट्रेचेज हैं, यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ को आप मेन सिटी सेंटर से जोड़ रहे हैं। ये रहा जोशीमठ जहाँ प्रॉब्लम हुई थी रिसेंटली, घरों की दीवारें तक लोगों की ढह गई थी, दरारें आ गई थी सड़कों पर और पूरी इलाके को रेस्क्यू कराना पड़ा था। कुछ ऐसा ही अभी आपको और राज्यों में देखना पड़ सकता है और इलाकों में देखना पड़ सकता है अगर हम इसके ऊपर बेतरतीब तरीके से पुश करते रहे तो। जब हम इन चीज़ों की बात कर रहे हैं तब एक और बड़ी घटना घटी है, वो घटी है आइसलैंड में। आइसलैंड में लगभग 800 से भी ज़्यादा अर्थक्वेक आए और इस अर्थक्वेक ने पूरे के पूरे आइसलैंड को हिला के रख दिया। अर्थक्वेक की राजधानी यहाँ पर है, रेकजेविक इसे कहते हैं, अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है। आइसलैंड की पूरी पॉपुलेशन गेस करो कितनी होगी, 3,26,000 के आसपास इनकी पूरी पॉपुलेशन है। और इतनी पॉपुलेशन होने की कमी के कारण यहाँ बहुत कम जनसंख्या है, लेकिन जनसंख्या जहाँ जहाँ बसी हुई है उनके लिए वाटर सप्लाई जो, क्योंकि पूरा एक ऐसा इलाका है जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड रहती है, नाम में आइस है इस, इस जगह के, तो, तो यहाँ supplies, thermal power plant, thermal जो फैसिलिटीज़ हैं, पावर जनरेशन है, वो मेजरली जहाँ भी होता है उसकी सप्लाईज का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ लगातार अर्थक्वेक्स आ रहे हैं और इस अर्थक्वेक के बाद इन्हें डर है क्योंकि यहाँ ऑलरेडी बहुत सारे वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं, ऑलरेडी 33 एक्टिव वॉल्केनो सिस्टम यहाँ पर है।
और जब इतने अर्थक्वेक्स आए हैं तो उन्हें ये डर है कि एक दो बड़े वॉल्केनोज जो है वो दोबारा एक्टिव हो जाएंगे, यानी सिस्मिक एक्टिविटी वहाँ बढ़ चुकी है तो वहाँ कोई बड़ा विस्फोट हो सकता है। अगर ऐसा विस्फोट होता है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर फिर जो सप्लाईज हैं वो ख़राब हो सकती है, लोगों की जाने जा सकती है। इसलिए उन्होंने यहाँ अपने देश में एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है, जहाँ पर लोगों को रेस्क्यू किया गया है स्पेसिफिकली एक गांव से जहाँ ज़्यादा एक्टिविटी हो रही है, और उस गांव का नाम है ग्रिंदाविक, जो बिल्कुल रेकजाविक के पास यहाँ पर सिचुएटेड है। तो यहाँ एक्टिविटी बढ़ने के बाद इनको खतरा अपनी राजधानी पे होता भी दिख रहा है और वो जनसंख्या जो वहाँ रहती है उसकी जान पर भी खतरा हो सकता है, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा सतर्क हो चुके हैं। और ये जो पूरा रीजन है यहाँ बहुत सारे साइक्लो जो अर्थक्वेक्स आते रहते हैं और बहुत ज़्यादा वॉल्केनिक एक्टिव जोन है। इसका रीजन ये है कि ये जो इलाका है आइसलैंड का, ये पड़ता है कहाँ, तो ये है मिड अटलांटिक रिज के ऊपर। अब ये मिड अटलांटिक रिज की कहानी क्या है, तो पहले ये समझिए कि पूरी मा, मामले में चीज़ें क्या हैं। आप देखिए सबसे पहले कि जब हम ज्योग्राफी पे आए तो हमें पता है धरती जो है वो अलग अलग लिथोस्फीयर, जो ऊपरी लेयर है अर्थ की, वो अलग अलग प्लेट्स में बटी हुई है। और जहाँ कहीं भी दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं या फिर आसपास में जहाँ भी प्लेट्स हैं, वो या तो उनमें कन्वर्जेंस होता है या उनमें डाइवर्जेंस होता है। तो जैसे आपको दिख रही है यहाँ पर यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट की जब हम बात करें तो यहाँ हमेशा जब प्रॉब्लम्स आती है, मूवमेंट शिफ्टिंग या जो कन्वर्जेंस होती है, तो यहाँ पर अर्थक्वेक आता है। नेपाल की बात करें, अफगानिस्तान की बात करें, उसी तरह ये जो रीजन है ये एक डाइवर्जेंट प्लेट है और इनमें दो प्लेट्स के पास मेनली आइसलैंड सिचुएटेड है, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट और Eurasian plate. North American plate इधर जा रही है, यूरेशियन प्लेट इधर जा रही है, डाइवर्जेंट प्लेट्स है यहाँ पर, और इसकी वजह से यहाँ पर ज़्यादा सेस्मिक एक्टिविटी होती है। सेस्मिक एक्टिविटी मतलब जो अर्थक्वेक से रिलेटेड एस्पेक्ट है ज़्यादा होते हैं। सेस्मिक एक्टिविटी होने की वजह से यहाँ वॉल्केनोज भी बहुत ज़्यादा है। इस रीजन में सेस्मिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है और मिड अटलांटिक रिज इसे हम कहते हैं क्योंकि पूरे अटलांटिक ओशन के बीच से ये रास्ता गुजरता है और यहीं पर आपका आइसलैंड लोकेटेड है, मतलब उस रिज पे ही लोकेटेड है। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंटरनल डिस्टर्बेंस हमेशा होती रहती है, इसलिए एक बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इलाका है जहाँ प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ी रहती हैं और इसीलिए यहाँ की गवर्नमेंट हमेशा सेंसिटिव रहती है। अगर ऐसा कुछ भी हो, वॉल्केनिक एक्टिविटी बढ़े, तो वो अपने देश के लोगों को बचाने के लिए क्या क्या स्टेप ले सकते हैं उसके बारे में। तो जो मिड अटलांटिक रिज है ये नाइनटीन फिफ्टीज़ में डिस्कवर हुआ था कि भाई पूरा का पूरा ठीक यहाँ से आपको एक रिज सिस्टम गुजर रहा है, यानी एक पूरा मिड ओशन में आपको एक पहाड़ों की श्रृंखला सी है और ये एक्सप्लेन किया जाता है सी फ्लोर स्प्रेडिंग और जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी है उसके हिसाब से। तो ये यूरेशियन प्लेट और नॉर्थ अटलांटिक प्लेट को सेपरेट करती है और मोस्टली जो रिज है वो अंडर वाटर है, समुद्र के, के नीचे है, जो उनकी सी फ्लोर है उसके ऊपर है। रिज का मतलब क्या होता है? पहाड़ी की चोटी। तो पहाड़ियों की श्रृंखला एक लगभग बनी हुई है, वहाँ पर वॉल्केनिक इरप्शन भी होता रहता है। तो आइसलैंड ठीक उस रिज के बीचों बीच है, तो इसलिए यहाँ पर वॉल्केनिक एक्टिविटी ज़्यादा होती है। और इसी कारणवश वहाँ पर अभी उन्होंने स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर की हुई है। एक वॉल्केनिक आइलैंड्स का पूरा गढ़ है आइसलैंड, जहाँ ऑलमोस्ट कितने अर्थक्वेक्स आए थे, अराउंड 800 अर्थक्वेक्स यहाँ पर आए थे इस बार। तो ये हमने समझा कहाँ पर, आइसलैंड के बारे में। अब आइसलैंड के बारे में एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है, इंडिया आइसलैंड के साथ एक जो हमारे वर्कर्स का एग्रीमेंट है वो भी करने की कोशिश कर रही है, लेबर एग्रीमेंट की इंडियन वर्कर्स जाके वहाँ पर काम कर पाए। कुछ ऐसा ही एग्रीमेंट इंडिया ने किया है अभी रिसेंटली। ताइवान के साथ बात चल रही है जहाँ 1 लाख इंडियन वर्कर्स काम कर सकते हैं। इसराइल के साथ बात चल रही है, उसी प्रकार से आइसलैंड के साथ भी बातें हैं जहाँ पर उन्हें वर्कर्स चाहिए तो इंडियन वर्कर्स शायद जाके वहाँ पर काम कर पाएँ। अगले टॉपिक पे आते हैं जो बात करता है एक और हमारे पड़ोसी देश के बारे में, म्यांमार, जहाँ से लगभग 2000 लोग इंडिया में आए हैं अभी शरण लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा फाइटिंग चल रही है। वहाँ पे जो वहाँ की एयरफोर्स है, वहाँ की जो मिलिटेंट्स हैं, उनके बीच में एक झगड़ा चल रहा है। मिजोरम जो बॉर्डरिंग स्टेट है इंडिया और म्यांमार का, वहाँ पे लगभग 2000 लोगों ने पिछले 24 घंटे में एंटर किया है। तो किस स्टेट से एंटर किया है म्यांमार के? तो चिन प्रोविंस या शिन प्रोविंस कहते हैं इसको, वहाँ से एंटर किया है। तो कॉन्फ्लिक्ट है क्या? तो रिसेंट जो कॉन्फ्लिक्ट है, नॉर्मली हमें क्या पता होता है कि मिजोरम म्यांमार में जो सबसे मुख्य ग्रुप है, जो मिलिटेंट ग्रुप है, जो सरकार की और जो वहाँ की गवर्नमेंट है, वो गवर्नमेंट को हम कहते हैं जुनता या जनता कहते हैं उसको। जुनता गवर्नमेंट मतलब जो वहाँ की मिलिट्री रूल है उसे हम कहते हैं जुनता, मिलिट्री रूल है यहाँ पर। और इनके रूल के कारण वहाँ पर कई सारे विद्रोही ग्रुप बने हुए हैं। जो सबसे प्रमुख ग्रुप है जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है वो है अराकन आर्मी। अराकन आर्मी का बहुत समय से एक युद्ध चल रहा है म्यांमार के स्टेट के खिलाफ, और ये लड़ कहाँ रहे हैं? तो ये लड़ रहे हैं एक रीजन में जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, वो है राखाइन प्रोविंस में। लेकिन एक नया विवाद उठा है, जो नया एक मिलिटेंट ग्रुप बहुत ज़्यादा ओपन हुआ है, वो है PDP, PDF, people's defence force. ये राखिन में ना होके चिन प्रोविंस में है। तो दो प्रोविंसेस जो इंडिया के आसपास हैं म्यांमार के, वहाँ पर एक बहुत ज़्यादा सिविल वॉर की स्थिति हो गई, मिलिटेंट बहुत ज़्यादा हमला कर रहे हैं उनके ऊपर में, और जो मिलिट्री बेस है उनकी आर्मी के, उनके ऊपर कब्जा कर लिया है पीडीएफ ने। तो जो दो मिलिट्री बेस है इनका नाम याद कर लीजिए, खावामी और रिखवादार, ये दोनों चिन स्टेट में है और इंडिया के बॉर्डर के पास है, और दोनों मिलिट्री बेसिस पर आकर यहाँ की मिलिटेंसी ने कब्जा कर लिया है, क्योंकि ये रीजन इंडिया के बॉर्डर के बहुत पास है, मिजोरम के आसपास, नॉर्थ ईस्ट के लिए सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ अगर कुछ ऐसे मिलिटेंट ग्रुप कब्जा करते हैं तो इंडिया के लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए इंडिया के लिए ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर चीज़ें कंट्रोल में रहें। और क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ जो सिविलियन थे उनके ऊपर फायरिंग भी हो रही थी, तो वो भाग रहे थे और भाग के उन्होंने इंडिया में शरण ली, तो मिजोरम ने उन्हें उन्हें शरण दी है। छः डिस्ट्रिक्ट जो है वो लगते हैं म्यांमार के चिन स्टेट के साथ इंडिया के, वो मिजोरम के ऑब्वियसली, चंपाई, स्यावा, लोंगताई, सरचिप, नाथियाल एंड साइतवाल। मैं मेरी शायद प्रोनाउंसिएशन गलत है, लेकिन ये छः डिस्ट्रिक्ट है जो म्यांमार के चिन स्टेट के साथ लगते हैं। एक बार मैप में देखते हैं क्या सिचुएशन है। देखो ये है चिन स्टेट, ये मिजोरम के डिस्ट्रिक्ट जो यहाँ से यहाँ तक है, ये सारे बॉर्डर शेयर करते हैं म्यांमार के चिन स्टेट में ही। अब चिन स्टेट, ये जो स्टेट ऊपर वाला है, यहाँ पर जो विवाद है ये कौन सा है? पीडीएफ, पीपल डिफेंस फोर्सेज यहाँ पे लड़ रही है मिलिट्री आर्मी के खिलाफ वहाँ की, और ये रखाइन प्रोविंस है और इस प्रोविंस में हमारी है अराकन आर्मी, हमारी नहीं उनकी ही अराकन आर्मी। अराकन आर्मी असल में अराकन आर्मी की वजह से ही जो विवाद हुआ था रोहिंग्यास का, वो हुआ था। रोहिंग्यास जो है वो रखाइन प्रोविंस में ही रहते थे मुख्य मुख्य रूप से। अब रोहिंग्यास असल में बांग्लादेशी मूल के लोग हैं जो यहाँ रहते थे राखाइन में, और जब उनके साथ स्टेट के विवाद बढ़े, जो वहाँ के मिलिट्री है उनके साथ युद्ध की स्थिति बनी, तो उन्होंने फिर अपना खुद का एक विद्रोही ग्रुप बना लिया अराकन आर्मी, जो उनकी जो जो म्यांमार की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ लगातार युद्ध की स्थिति में लगा रहता था। और इसी का हवाला देके वहाँ की आर्मी ने फिर रोहिंग्यास को कहा कि आप म्यांमार छोड़ के चले जाओ। तो म्यांमार में दो इंपॉर्टेंट स्टेट जो इंडिया के आसपास बाउंड्री के हैं वो है चिन और रखाइन, और दोनों में दो मिलिटेंट ग्रुप एक्टिव हैं। तो इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए एक बड़ा चैलेंज है। और क्योंकि रखाइन में एक इंपॉर्टेंट पोर्ट इंडिया डेवलप कर रहा है सितवे, वो भी यहाँ पर है, और इसीलिए इंडिया को विशेष तौर पर ज़रूरत है कि इस रीजन में स्टेबिलिटी आए। ऑलरेडी इंडिया ने काफ़ी सालों तक जो म्यांमार है उसको इग्नोर किया, उसका नुकसान ये हुआ कि भारत की ज़्यादा रिलेशंस बिल्ड नहीं हो पाए। और म्यांमार एक इंपॉर्टेंट कंट्री है जिसके थ्रू इंडिया इंडिया आसियान से संबंध बनाने की कोशिश कर रहा है। आसियान में 10 मेंबर स्टेट है, association of South East Asian Nations, जिसमें म्यांमार भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। और Myanmar is a route to India's north east, उसके थ्रू ही आप कनेक्ट कर सकते हो आसियान से। तो इसलिए जब तक म्यांमार स्टेबल नहीं होगा, इंडिया के लिए दिक्कतें बढ़ेगी, अपनी सिक्योरिटी के लिए भी, इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी के लिए भी, और आगे आने वाले समय में आगे के रीजन के साथ और संबंध स्ट्रांग बनाने, इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी डेवलप करने के लिए भी। क्योंकि इंडिया ऑलरेडी जो ट्राइलेटरल हाईवे बना रहा था, India Myanmar Thailand trilateral highway, तीन देशों से गुजरता है, इंडिया म्यांमार और थाईलैंड तक जाता है वो। एक तस्वीर से देखते हैं, यहाँ से आपको दिखेगा ये पूरा रूट डेवलप किया गया थाईलैंड के साथ जाने के लिए, क्योंकि देखिए थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया, वियतनाम, ये सारी कंट्रीज आसियान की पार्ट हैं और आसियान इंडिया का एक मेजर ट्रेडिंग पार्टनर है। आसियान कंट्रीज के साथ इंडिया और व्यापार बढ़ाना चाहता है, एक्सपोर्ट बढ़ाना चाहता है। उसके लिए आप मेन फोकस रखोगे अपने नॉर्थ ईस्ट का, उसके लिए आपको म्यांमार का ही रूट बेस्ट है और इसलिए म्यांमार के साथ संबंध इंडिया और डेवलप करना चाह रहा है। इवन इंडिया का जो रीजन है उसके साथ कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए, जैसे इंडिया ने कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट पे काम किया कि मान लो कोलकाता से आपको मिजोरम जाना है तो बहुत लंबा चक्कर पड़ता है आमतौर पे।
आपको यहाँ से बिल्कुल घूम के जाना पड़ेगा इस चक्कर से ऐसे। तो एक शॉर्ट रूट बनाने का सिंपल है जो है वो कालादान मल्टी मोडाल प्रोजेक्ट, जो कोलकाता से आपका पोर्ट चलेगा एक कालादान रिवर के थ्रू आप सीधा पहुंच जाओगे मिजोरम, बहुत कम टाइम में और बहुत समय को बचाते हुए सीधा ऐजवाल पहुंच सकते हो। एक शॉर्ट रूट है। उसके लिए इंडिया सितवे पोर्ट को डेवलप कर रहा था। सितवे पोर्ट कहाँ पर है, ये किस राज्य में है? तो रखाइन प्रोविंस में। और रखाइन प्रोविंस में कौन सा ग्रुप एक्टिव है? अराकन आर्मी। ऊपर है शिन प्रोविंस, वहाँ पर कौन सा ग्रुप एक्टिव है? वहाँ पर कौन सा ग्रुप एक्टिव है? अभी हमने पढ़ा पीडीएफ, पीपल्स डिफेंस फोर्सेज। और ये सारे ग्रुप्स किससे लड़ रहे हैं? वहाँ की आर्मी से, और वहाँ की आर्मी का कंट्रोल है उनके स्टेट के ऊपर। हम बात करें म्यांमार की, म्यांमार के साथ हमारी रिलेशनशिप क्यों इंपॉर्टेंट है? हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी, इंटरनल सिक्योरिटी, लगातार चाइना जो इस रीजन में अलग अलग एरियाज पे काम कर रहा है। चाइना ने यहाँ से एक चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर भी बनाया है, ये कुनमिंग है चाइना में, यहाँ से कनेक्ट करता है। और यहाँ पर एक डीप सी पोर्ट बनाने की बात हो रही है काओफ्यू में। यहाँ पर कुछ ऑयल और नेचुरल गैस भी मिले हैं, उसके ऊपर भी लगातार नज़र है चाइना की। तो इसलिए चाइना का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है म्यांमार के ऊपर। और इंडिया के म्यांमार से संबंध जब से सुधरे हैं तब से इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में मिलिटेंसी थोड़ी कम हो गई है, क्योंकि नॉर्मली नॉर्थ ईस्ट के मिलिटेंट जाके म्यांमार में ही छुपते थे। तो इंडिया को इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट इंडिया के लिए स्ट्रेटेजिकली भी, सिक्योरिटी वाइज भी और डिप्लोमेटिकली भी, क्योंकि इंडिया अगर चाइना को काउंटर करना चाहता है अपने नेबरहुड में तो इंडिया को म्यांमार की बहुत सख्त ज़रूरत है, उनके साथ संबंध नॉर्मल रखने बहुत ज़रूरी है। इसलिए म्यांमार के हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंस को समझा। ये हो गई इंडिया म्यांमार रिलेशंस की बात। अगर मैं आपसे पूछूं इंडिया म्यांमार के रिलेशनशिप के अलग अलग डायमेंशन मुझे आप बताइए, तो आप किन किन डायमेंशन में फोकस कर सकते हैं? तो इंटरनल सिक्योरिटी का एस्पेक्ट आप डिस्कस करेंगे, ट्रेड और इकोनॉमी का आप डिस्कस एस्पेक्ट करें, डिस्कस करेंगे, फिर चाइना थ्रेट की बात करेंगे, ठीक है, फिर मल्टीलैटरल एंगेजमेंट की बात करेंगे। मल्टीलैटरल एंगेजमेंट की बात में आप आसियान पे ध्यान देंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे जो इंडिया थाईलैंड के साथ बना रहा है उसको बढ़ा के इंडिया वियतनाम तक ले जाना चाहता है। इंटरनल सिक्योरिटी की बात करेंगे, नॉर्थ ईस्ट को कैसे हम और सेफ बना सकते हैं अगर हमारे साथ म्यांमार के संबंध अच्छे हों। इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी की अगर आप बात करो तो वहाँ हम देखोगे कैसे ट्रेड बढ़ सकता है दोनों देशों के बीच में, स्पेसिफिकली नॉर्थ ईस्ट कैसे उसके लिए एक बहुत बड़ा वो कैटलिस्ट हो सकता है ग्रोथ का। फिर चाइना का जो बढ़ता हुआ प्रभुत्व है कि जो काओफ्यू में पोर्ट बनाने की बात है उनकी, सितवे में भी वो पोर्ट पे काम कर रहे हैं कुछ कुछ, कनमिंग से लेकर क्योप्यू तक उनका एक important China Myanmar economic corridor बना है जो पूरी वहाँ के लगभग इन्वेस्टमेंट और ट्रेड जो है अभी मोस्टली सारा कंट्रोल्ड बाय चाइना है, तो उसको काउंटर करने के लिए भी इंडिया को ज़रूरी है कि अपने रीजन में अपना प्रेजेंस बढ़ाए, फुटप्रिंट बढ़ाए। तो ये सारे डायमेंशन आप डिस्कस कर सकते हैं इसमें। अगला टॉपिक आते हैं, इसकी बात करते हैं हम government approves digital ad policy. अब डिजिटल एड पॉलिसी क्या है? तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, सबसे पहले किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये सब कुछ? तो ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग ने ये अप्रूव किया नए अपनी एडवर्टीजमेंट पॉलिसी 2023 वाली, ताकि जो इंडिया का सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन है, अब हमें पता है central bureau of investigation CBI, लेकिन एक सीबीसी भी होता है यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन, जिसमें कि डिजिटल मीडिया में जो भी एडवर्टीजमेंट्स होती हैं, किस तरह के ऐड चलेंगे, गवर्नमेंट को अगर अपनी बातें आप तक पहुंचानी है, जैसे हमने एग्जांपल दिया कि अभी इंडिया में सुप्रीम कोर्ट ने कहा पटाखे नहीं फोड़ने, इलीगल है वो, लेकिन लोगों ने जम के पटाखे फोड़े। इसके पीछे एक रीज़न ये भी है कि गवर्नमेंट शायद अपने और जो जजमेंट है और जो उसका रीज़न है क्यों ऐसा कहा जा रहा है उसको लोगों तक ढंग से कम्युनिकेट नहीं कर पाए। तो कम्युनिकेशन और डिजिटल आउटरीच बहुत इंपॉर्टेंट है कई एरियाज़ में, चाहे हम सिक्योरिटी की बात करें, हेल्थ की बात करें या हमारे सोशल कंसर्न्स की बात करें। तो उसी को लेकर एक नया डिजिटल एडवर्टीजमेंट पॉलिसी लॉन्च हुई है। किसको एम्पावर किया गया है? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशंस को, कि वो कैंपेन रन कैसे करेगा डिजिटल मीडिया स्पेस में। इसमें क्या खास बात है? इसमें यूट्यूब व्यूअर्स हो गए, ओटीटी हो गए, अब जैसे हमें पता है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो गए, सोशल मीडिया यूजर्स हो गए, इनके थ्रू कैसे अब और बढ़ावा दिया जाए, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है उनके साथ कैसे और बढ़ाया जाए संपर्क, और जो एडवर्टीजमेंट रेट है किस तरह एडवर्टाइज किया जाता है, क्या कोई ओवर चार्ज तो नहीं कर रहे, क्या सब्सक्राइबर बेस और व्यूअरशिप में क्या संबंध है, जो ट्रांसपेरेंसी है वो सब देखा जाएगा। कॉम्पिटिटिव बीडिंग की बात की गई है कि कैसे रेट्स होंगे, क्या प्रोसेस होगा तीन साल के लिए, ये सब देखा जाएगा। नॉर्मली जो गवर्नमेंट अपने खुद के भी एड्स देती है उनका सिस्टम क्या है उसको भी, उसको प्राइमरली देखने की बात है बहुत ज़्यादा। तो जो ये चीज़ है ये मेंशन करेगी जैसे लिसनर्स बढ़ रहे हैं पॉडकास्ट के, डिजिटल ऑडियो प्लेटफॉर्म के, तो इन सब को ध्यान में रखते हुए ये एक नई पॉलिसी लाई गई है। इसका इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है क्या? तो पहले CBIC, central bureau of communication, ये क्या करता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग का है, जो एडवर्टीजमेंट जो इशू होते हैं जितने मीडिया के थ्रू उसको लेकर अपने जो भी रूल्स हैं वो डिसाइड करता है। अब ये देखा जा रहा है कि पहले क्या होता था, अखबार में आ गया, दूरदर्शन में आपने दे दिया, टीवी पे ऐड आ गया, अब तो कई लोग टीवी देखते ही नहीं है। तो अगर उन तक भी आउटरीच करना है गवर्नमेंट को अपने प्रोग्राम्स को मेन जो आपकी टारगेटेड ऑडियंस है वहाँ तक पहुँचानी है, तो उनको अलग अलग और जो एजेंसीज है उनकी ज़रूरत है। तो उसको ध्यान में रखते हुए जो होराइजन है उसको बदलते हुए देख के ये एक नई पॉलिसी, एडवर्टीजमेंट पॉलिसी लॉन्च की है गवर्नमेंट ने। अगला आर्टिकल है सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम के बारे में। आपने कभी कभी देखा होगा कि फ़ोन आजकल बड़े ज़ोर ज़ोर से बजने लगते हैं, कुछ उनके ऊपर इमरजेंसी अलर्ट जैसे कुछ ट्रायल मैसेजेस आने लगते हैं। तो असल में ये क्या था, तो ये सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का, एनडीएमए का, जो कह रहे थे कि जहाँ मान लो कहीं भूकंप आने वाला है या कहीं तूफान आने वाला है, चक्रवात आने वाला है, तो अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क हो या ना हो, आपको एक इमरजेंसी अलर्ट मिलना चाहिए कि भाई यहाँ पर ये खतरा है, सतर्क हो जाओ। तो पब्लिक सेफ्टी और टाइमली अलर्ट के लिए एक सिस्टम बनाया गया था, सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम। तो ये मोबाइल ऑपरेटर को टेक्स्ट मैसेज भेजने के लिए देता, देता था कि चाहे नेटवर्क उस रीजन में आ रहा हो या ना आ रहा हो, उसको बाईपास करते हुए आपको ये मैसेजेस मिलते थे। लेकिन ये अभी तक उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया जितनी गवर्नमेंट उम्मीद कर रही थी। जो मेट्रो सिटीज़ है, बड़े शहर है, वहाँ तो ये हो पाता है, लेकिन जो दूर दराज के इलाके हैं वहाँ पर अभी तक ये एक्टिव नहीं हो पा रहा है। तो इसकी बहुत ज़्यादा रेलेवेंस है किस चीज़ में, डिजास्टर्स में। जैसे हमने देखा अभी टनल टूटा हुआ है, तो उस रीजन के लोगों को तुरंत मैसेज चला जाना चाहिए कि भाई टनल टूट चुका है, वहाँ मत जाइए। या फिर जैसे जोशीमठ में जो हुआ, या फिर अभी मान लो आइसलैंड में जो हो रहा है, ऐसी सिचुएशंस में you need a system like that. तो वो अभी जो सी बी एस है वो क्या है, सेंट्रल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम, ताकि इमरजेंसी अलर्ट मिल सके उन चीज़ों की। तो इसके बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, लेकिन अगर ये सही टाइम पर सही तरीके से अपने आप को नहीं, आप सही टाइम पे इसको नहीं अगर एक्सप्लेन कर पाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। अगर गवर्नमेंट इस चीज़ से अभी जूझ रही है कि वो टाइम पर इसको नहीं भेज पा रही, उसमें कई सारे ड्रॉबैक्स है, इसको ठीक करने की बात की जा रही है। अगला आर्टिकल है, इंडिया ने यूएन में एक वोटिंग हुई और इंडिया ने इसराइल के खिलाफ वोट किया। इंडिया ने एक रेजोल्यूशन में वोट किया इन फेवर ऑफ पैलेस्टाइन। एक रेजोल्यूशन आया था यूएन में। क्या रेजोल्यूशन आया था भाई? यूएन के जनरल असेंबली में आया था रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन ये आया था कि जो इसराइल इलीगल सेटलमेंट्स कर रहा है वो गलत है। कहाँ पर कर रहा है? वेस्ट बैंक में, गाजा में और गोलन हाइट्स में। इन इलाकों में जो भी इलीगल सेटलमेंट्स हैं इसराइल के, उसके खिलाफ ये रेजोल्यूशन आया था, जिसमें इंडिया ने इसके सपोर्ट में वोट किया। तो ओवरऑल 145 कंट्रीज ने इसके सपोर्ट में वोट किया, केवल सात ने इसके खिलाफ वोट किया। सात कंट्री कौन कौन सी हो सकती है? एक तो यूएसए है, एक कनाडा है, बाकी Hungary, Israel, Marshall Island, Micronesia, Nauru. ये तीन कंट्रीज जो है ना असल में ये लगभग लगभग क्या, ये असल में अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट है, तो इसलिए ये वही वोट करती है जो अमेरिका इन्हें कहता है। तो इन सात को छोड़ के अट्ठारह लोगों ने एबसेंटी एबसेंटेशन की, बाकी सब ने सपोर्ट में वोट किया है। तो इंडिया का ये कहना क्या दिखा रहा है? देखिए, इंडिया ने हमास के केस में जो भी रेजोल्यूशन जनरल असेंबली में आया इसराइल के खिलाफ, अगर उसमें हमास का जिक्र नहीं था, यानी अभी रिसेंटली कई सारे रेजोल्यूशन आए थे जो गाज़ा में कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसके बाद, तो जो भी रेजोल्यूशन अगर वो रशिया के साइड से आए थे या अरब कंट्रीज़ के साइड से आए थे, उन रेजोल्यूशन में बोला यह गया था कि गाज़ा पे जो अटैक हो रहा है बहुत गलत हो रहा है, इसको बंद कर लो, सीज फायर ले आओ, लोगों की जानें जा रही हैं। उनमें से किसी भी रेजोल्यूशन में ये बात नहीं होती थी कि गाज़ा से हमास ने जो टेररिस्ट अटैक पहले इसराइल पे किया वो भी गलत है। इसीलिए इंडिया ने उन रेजोल्यूशन का सपोर्ट नहीं किया था इसराइल के खिलाफ, क्योंकि इंडिया का क्लियर स्टैंड है कि अगर कोई टेररिस्ट एक्टिविटी होती है तो इंडिया उसकी हमेशा निंदा करेगा, और वहाँ पर वो लोग उस हमास के अटैक की बिल्कुल बात नहीं कर रहे थे। इसलिए इंडिया ने अभी तक यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जो भी रेजोल्यूशन आए थे उसमें इसराइल का ही समर्थन ज़्यादातर किया था। अब बात ये, इस रेजोल्यूशन आने के बाद होगा क्या? असल में होता कुछ नहीं, ये नॉन बाइंडिंग होता है। अगर यही रेजोल्यूशन सिक्योरिटी काउंसिल से पास हुआ होता तो ये बाइंडिंग हो जाता है, इस पर कुछ एक्शन हो सकता था। जनरल असेंबली के जो भी रेजोल्यूशन होते हैं मोस्टली वो नॉन बाइंडिंग होते हैं। अभी जो इशू आया जिसमें इस रेजोल्यूशन पे इंडिया ने इसराइल के अगेंस्ट वोट किया, ये सीधी सी बात दिखाता है कि इंडिया का एक प्रिंसिपल्ड स्टैंड रहा है। इंडिया का प्रिंसिपल स्टैंड क्या रहा है कि अगर आप इस मैप को देखो, इंडिया हमेशा कहता था कि पैलेस्टाइन का एक अलग सेपरेट सोवरेन स्टेट बनना चाहिए। India is always in favour of two state solution. अभी तीन चीज़ों की बात हुई, जेरूसलम मतलब वेस्ट बैंक, गाजा और गोलन हाइट्स। ये ऊपर गोलन हाइट्स है, ये असल में सीरिया का रीजन था जिसको बाद में इसराइल ने कब्जा कर लिया 67 की वॉर में, उसके बाद इसराइल सीरिया को वापस नहीं दिया। अभी इसके ऊपर इसराइल का कब्जा है। ये है वेस्ट बैंक जहाँ के ऊपर ऑलमोस्ट जो बाउंड बाउंड्री और सिक्योरिटी है वो ऑलमोस्ट अभी तक इसराइल के पास ही है। ये है गाजा स्ट्रिप जिसमें अभी हमास है और जहाँ पे युद्ध की स्थिति बनी हुई है। तो ये जेरूसलम और वेस्ट बैंक, जेरूसलम तो नहीं, वेस्ट बैंक का जो पूरा ये रीजन है ये असल में एक ऑटोनॉमस रीजन है, इनके पास खुद की अपनी गवर्नमेंट है। लेकिन बार बार इसराइली अपने सेटलमेंट्स लोगों को यहाँ बसाते जा रहे हैं, बसाते जा रहे हैं, बसाते जा रहे हैं और जो यहाँ के लोग हैं उनको धकेले जा रहे हैं या तो वेस्ट बैंक में, वेस्ट बैंक से हटा के जॉर्डन में या सीरिया में, और उस पूरे रीजन पे धीरे धीरे करके वो वहाँ पे अपने लोगों को बोल रहे हैं जाओ वहाँ पे घर बसा लो, सेटलमेंट्स बढ़ा रहे हैं जिससे उन ज़मीन पर कब्जा हो जाए। तो इसी के खिलाफ रेजोल्यूशन आया और इंडिया हमेशा इसका विरोध करता रहा है कि उनका कहना है कि ठीक है इसराइल की अपनी एक जगह है, लेकिन हमें कभी भी ये नहीं भूलना चाहिए कि पैलेस्टीनियन लैंड है वो और पैलेस्टीनियंस के पास अधिकार है वहाँ पे रहने का। तो ये दिखाता है कि इंडिया ने अभी तक अपने जो प्रिंसिपल स्टैंड है उसको नहीं छोड़ा है, लेकिन जो जियो पॉलिटिक्स है उसको समझते हुए अपने एनलाइटेंड सेल्फ इंटरेस्ट को फॉलो किया है। किसको फॉलो किया है? Enlightened self interest. ऐसा सेल्फ इंटरेस्ट जहां हम बिल्कुल ही एक, जिसे कहते हैं ना dog eat dog foreign policy में कहते हैं dog eat dog foreign policy, यानी जो जहाँ मिल जाए उसको आप नुकसान पहुँचाओ अपनी चीज़ों को पूरा करने के लिए। ऐसा नहीं है, इंडिया एक बैलेंस बना के चलने की कोशिश करता है। तो ये वोट इसलिए रेलेवेंट है, इंडिया का जो स्टेप है उसको दिखाता है ये। अगले आर्टिकल पे आते हैं जो है ग्रैमी अवार्ड्स के बारे में। ग्रैमी अवार्ड्स में खास बात क्या है, ग्रैमी अवार्ड्स दिए जाते हैं म्यूजिक में, और 2024 के ग्रैमी अवार्ड्स में खास बात यह रही कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को भी नॉमिनेट किया गया है। ये नॉमिनेट हुए हैं फाल्गुनी शाह उनके हस्बैंड गौरव शाह के साथ। फाल्गुनी शाह एक ऐसी म्यूजिक कंपोजर है, सिंगर है जो पहले भी ग्रैमी अवार्ड जीत चुकी हैं। तो क्यों भाई प्राइम मिनिस्टर मोदी क्यों इसमें नॉमिनेट हो गए? तो असल में गाना बनाया था अबंडेंस इन मिलेट्स पिछले साल 2023 में। ये बात करता है मिलेट्स के इंपॉर्टेंस के ऊपर। मिलेट्स जिसे हम कहते हैं क्या, जो ज्वार, बाजरा, सौरगम, इन्हें सुपर फूड भी कहते हैं क्योंकि बहुत न्यूट्रिशंस होते हैं। इन्हें नॉर्मली आम भाषा में पहले कोर्स ग्रेन कहते थे, गरीबों का अनाज, क्योंकि ये ऐसे इलाकों में उगता है जो कि ड्राई लैंड्स हैं और बहुत सस्ता भी हुआ करता था और बहुत न्यूट्रिशियस भी हुआ करता था। लेकिन धीरे धीरे इसकी जगह ले ली नॉर्मली जैसे हम देखते हैं वीट और राइस ने, और वही, और इसका जो उत्पादन है वो भी घटा और इसके ऊपर से फोकस हट गया। लेकिन अब इसको हम देख रहे हैं दोबारा रेलेवेंट होते हुए, और स्पेसिफिकली अफ्रीका और इंडिया के वो रीजन जहाँ पर बहुत ज़्यादा गरीबी है, जहाँ पर पैदावार थोड़ी कम होती है, वहाँ पर ऐसे क्रॉप्स बहुत फ़ायदा पहुँचा सकते हैं पॉपुलेशन को। तो इसको देखते हुए इंडिया लगातार कह रहा था यूएन को भी कि मिलेट्स के ऊपर फोकस करिए। तो इस साल को international year of millets declare किया गया था यूएन के द्वारा, क्योंकि इंडिया ने ही स्पॉन्सर किया था प्रोग्राम कि भाई ऐसा होना चाहिए। तो 2023 को international year of millets declare किया गया था।
उसी को ध्यान में रखते हुए गाना बनाया गया था एबंडेंस इन मिलेट्स, जिसको नॉमिनेट किया गया ग्रैमी के लिए। ग्रैमी किस चीज़ के लिए है? म्यूजिक के लिए दिया जाता है। और फाल्गुनी शाह जो इंडियन वोकलिस्ट सिंगर यानी सॉन्ग राइटर है, और वो 2022 में भी उन्हें ग्रैमी मिला था बेस्ट चिल्ड्रन म्यूजिक के लिए, और पहली साउथ एशियन वुमेन है जिन्हें ग्रैमी मिला है। और इस बार प्राइम मिनिस्टर मोदी, क्योंकि उसमें उनके वोकल्स, वो कुछ शब्द बोल रहे हैं, कुछ लाइनें बोल रहे हैं, वो गाने का पार्ट है, प्लस राइटिंग में भी उनको क्रेडिट दिया गया है, इसीलिए उन्हें भी इनके साथ नॉमिनेट किया गया। तो होता क्या है ये, ये एनुअली यूएन यूएस में होते हैं और National Academy of Recording Arts and Sciences द्वारा ये दिया जाता है, जो म्यूजिक इंडस्ट्री में बहुत बड़ी अचीवमेंट है उनके लिए। तो एक तरह से ये सिंगिंग का ऑस्कर मानते हैं इसे, बहुत ही ज़्यादा प्रतिष्ठित अवार्ड है। इंडिया में ए आर रहमान को मिल चुका है और पंडित रविशंकर को मिल चुका है, जाकिर हुसैन को मिल चुका है, फाल्गुनी शाह को मिल चुका है, कई लोग इसे जीत चुके हैं। और जो जीतता है उन्हें एक गोल्डन स्टैचू ऑफ ग्रामोफोन मिलता है। तो अलग अलग जॉनरा में जो संगीत है उन सभी को दिया जाता है ये। तो ये बात हो गई किसकी, ग्रैमी अवार्ड्स की। अगले आर्टिकल पे आते हैं जो बात करता है ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज के बारे में। एक नया बिल आने की बात है जो इन्फॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री लेके आई है। ये अभी एक ड्राफ्ट बिल आया है। इस बिल में बात ही की गई है कि कैसे एक लीगल फ्रेमवर्क बनाना बहुत ज़रूरी है। जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है, जो डिजिटल न्यूज़ है या Current Affairs आते हैं, उन सभी के लिए एक बेसिक एक लॉ बनाने की ज़रूरत है कि कैसे जो उनको भी रेगुलेट किया जा सके। अभी क्या है कि ओटीटी हो गया या यूट्यूब हो गया मान लो, यहाँ से जो भी न्यूज़ है या जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है वो रेगुलेटेड नहीं होती है। जो नॉर्मली टीवी पे हम देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, वो तो केबल टेलीविजन नेटवर्क एक्ट के अंदर आ जाता है या फिर इनकी खुद की बॉडीज़ होती है जो सेल्फ रेगुलेट करती हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट ने कहा था ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को भी कि आप सेल्फ रेगुलेट करिए, अपनी खुद की बॉडी बनाइए, खुद को रेगुलेट करिए। लेकिन एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की रिक्वायरमेंट अभी भी थी जिससे एक परव्यू में तो आए कि भाई क्या कंटेंट वो डाल रहे हैं, कैसे आएगा। तो इसके लिए एक नया ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज बिल आया अभी ड्राफ्ट फेज में है। इसमें एक एडवाइजरी बॉडी की बात की गई है, कंटेंट एवोल्यूशन कमेटी, जो सेल्फ रेगुलेट करेगी कि भाई जो आप प्रसारित कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म पे वो सही है भी नहीं। एक एडवाइजरी काउंसिल बनाने की बात की गई जो सेंट्रल गवर्नमेंट को बताएगा कि क्या एडवर्टीजमेंट कोड के वायलेशन हो रहे हैं, शराब का मान लो एडवर्टीजमेंट हो रहा है, ऐसी चीज़ों का एडवर्टीजमेंट हो रहा है, अगर कोई वायलेशन होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट को बताएगा ये गलत हो रहा है। और जो वार्निंग्स, क्या अगर मॉनेटरी पेनल्टीज हो, अगर कोई ऐसी चीज़ों को प्रोत्साहन दे रहे हैं जो अलाउड नहीं है, इन सभी को ध्यान में रखते हुए ये एक ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज रेगुलेशन बिल आया है जिसमें फ़ाइन की बात की गई है, ऐसी बॉडीज़ की बात की गई जो सेल्फ रेगुलेट भी करेगी, गवर्नमेंट को रिकमेंड भी करेगी, नेटवर्क ऑपरेटर्स को इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरिंग की बात की गई है। और बिल मुख्य रूप से जो बात करता है राइट ऑफ वे की बात करता है। राइट ऑफ वे की बात मतलब कि जो डिस्प्यूट अगर है उसके बीच में डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कैसे होगा। और इंफ्रास्ट्रक्चर शेयरिंग की बात की, अगर नेटवर्क प्रोवाइडर है और मान लो आप किसी टेलीकॉम ऑपरेटर पर कोई ओटीटी शो देख रहे हो तो उसमें टेलीकॉम ऑपरेटर का भी रोल है, क्योंकि जब तक वो टेलीकॉम फैसिलिटी होती ही नहीं तो आप उसको देख ही नहीं पाते। तो इन सभी चीज़ों को लेकर जो विवाद है उसकी बात है, प्लस ग्रीवांस रिड्रेसल की बात है कि अगर आपको शिकायत है किसी शो से या किसी कंटेंट से तो अभी कहाँ जाएंगे, आप कहीं नहीं जा सकते। नेटफ्लिक्स से आपको दिक्कत है तो कोर्ट में केस करो, कितनी बार केस करोगे। तो उन चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करने के लिए पहली लॉ बनाने की बात की गई है। और ये ब्रॉडकास्टिंग सेक्टर को चेंज करने की बात करता है, एक जो पुराने एक्ट है उनको हटा के नया फ्रेमवर्क लाने की बात करता है कि जैसे डायनेमिक डिजिटल वर्ल्ड है उस हिसाब से हम अपनी डायनेमिक पॉलिसी मेकिंग करें। अब आपसे मेरे, मेरे, मेरे से एक सवाल है आपसे कि क्या आपको लगता है कि सेल्फ रेगुलेशन से काम चलेगा या उनको बिल्कुल ही खुला छोड़ देना चाहिए जैसे अभी वो है? आगे अब सर देखते हैं आपको कितनी चीज़ें याद हैं। एक बात बताइए, India support two state solution in Israel Palestine conflict, true है या फॉल्स है? Ministry of Commerce approves the digital advertisement policy, सही है गलत है? Mid Atlantic Ridge is located in Indian Ocean, true है या फॉल्स है? देखिए मेरा सब जवाब आपको होगा ये तो ट्रू है, ये फॉल्स है और ये फॉल्स है। मुझे बताइए कहाँ लोकेटेड है मिड अटलांटिक रिज और कौन अप्रूव करता है डिजिटल एडवर्टीजमेंट पॉलिसी? हमने पढ़ा है पहले इनिशियल टॉपिक्स में। और अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ चाहिए तो ऑब्वियसली आप हमारे आप Telegram channel PW OnlyIAS को ज्वाइन कर सकते हैं। ये थी आज की डिस्कशन, आई होप आपको अच्छी लगी हो। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching only IAS.